दोस्तों, आज का जो वीडियो हमारा टॉप प्लग से रिलेटेड है। टॉप प्लग में तीन पिन होती है। एक होता है फेस पिन जो कि राइट साइड में होता है, दूसरा होता है न्यूट्रल पिन जो कि लेफ्ट साइड में होता है। दोस्तों, तीसरी जो पिन होती है वो टॉप में होती है और इसे कहते हैं हम earthing Pin. जो फेज और न्यूट्रल की जो पिनें होती है वो एक समान होती है, इनकी लंबाई और मोटाई दोनों एक समान होती है। बट जो earthing Pin होती है ना दोस्तों, इसकी जो लंबाई और मोटाई होती है थोड़ी ज़्यादा होती है। तो दोस्तों, हम इस वीडियो में यही जानने वाले हैं कि earthing Pin की जो लंबाई होती है और मोटाई होती है वो क्यों ज़्यादा होती है। और दोस्तों, इसके तीन कारण जानेंगे जिसके वजह से earthing Pin को लंबी और मोटी बनाई जाती है। दोस्तों, यह क्वेश्चन इलेक्ट्रिकल इंटरव्यू के नजरिए से भी मस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे शुरू से अंत तक जरूर देखें ताकि आपको कोई भी डाउट earthing Pin से रिलेटेड ना रह पाए। दोस्तों, इसमें हमें अर्थिंग की जरूरत पड़ रही है। बार बार earthing Pin बोल रहा हूं तो इसका मतलब हुआ कि इसमें अर्थिंग की जरूरत पड़ रही है। तो हमें सबसे पहले जानना होगा कि आखिर अर्थिंग होता क्या है। इसमें हम जान लेंगे सभी कारण, बट सबसे पहले हम जानेंगे अर्थिंग क्या है, क्योंकि अर्थिंग की जरूरत इसमें पड़ रही है। तो अर्थिंग क्या है देख लेते हैं। दोस्तों, अर्थिंग के लिए एक सिंपल सा डेफिनेशन है कि एक ऐसी प्रोसेस जिसमें हम किसी उपकरण या मशीन के नॉन करेंट वाले धातु भाग को एक लो रेजिस्टेंट कंडक्टर के द्वारा अर्थ के साथ जोड़ते हैं, अर्थिंग वही कहलाता है। लो रेजिस्टेंट कंडक्टर मतलब जिसकी रेजिस्टेंस बहुत कम होती है, मतलब रुकावट जिसमें करंट की बहुत कम होती है। दोस्तों, इसके एग्जांपल है AC, fridge, cooler, electric stove. इन सभी में क्या होता है, अर्थिंग दी जाती है, जिसमें तीन तारें निकलती हैं। दोस्तों, इसमें, इसमें हमेशा तीन तारें निकलती है, एसी हो, फ्रिज हो, कूलर हो, इसमें तीन तारें निकलती है। एक तो अर्थिंग के लिए, दूसरा फेज और न्यूट्रल के लिए। अर्थिंग जो तार होती है ना, वो डायरेक्ट क्या होती है, उसके बॉडी से कनेक्ट होती है। मतलब जो हमारे मतलब कि उपकरण है, एसी या फ्रिज हो, वाटर कूलर या जो भी फैन है, इसके जस्ट उसके क्या होती है, बॉडी से कनेक्ट कर दिया जाता है earthing Pin को। तो earthing Pin जो होता है वो क्या होता है, सॉरी अर्थिंग क्या होता है ये आप समझ गए होंगे। अर्थिंग जो होता है धरती से, मतलब धरती से एक मतलब कि तार, मतलब जिस माध्यम से तार को गाड़ दे, मतलब कि तार को निकाल करके और हमारे उपकरण को दे दिया जाता है, तो वो हमारा क्या होता है, अर्थिंग होता है। अर्थिंग जो होता है हमारा डायरेक्ट कहाँ रहता है, हमारे उपकरण के बॉडी से टच रहता है। अब जान लेंगे दोस्तों अर्थिंग के फायदे क्या है, क्योंकि यह भी जानना जरूरी है। अर्थ की पोटेंशियल दोस्तों जीरो होती है। जब हम एक तार के माध्यम से अपने उपकरण के बॉडी को अर्थ से जोड़ देते हैं, तब हमारे उपकरण के बॉडी का पोटेंशियल भी जीरो हो जाता है, जिसके वजह से अगर उपकरण में करंट लीकेज हो रहा हो तो भी करंट हमें कोई क्षति नहीं पहुंचाता और हम इलेक्ट्रिक शॉक से बच जाते हैं। एग्जाम्पल के लिए दोस्तों, यहाँ पर एक फ़ैन है जिसके बॉडी में हमने अर्थ नहीं रखा है, अर्थ मतलब कि अर्थिंग के पॉइंट नहीं दे रखे हैं। आगे एक बंदा है जो हवा खा रहा है, बट पीछे से एक बंदा इसे टच करता है तो उसे इलेक्ट्रिक शॉक लगती है। क्यों कि इस बॉडी में इलेक्ट्रिक शॉक इसलिए लग रहा है क्योंकि यहाँ पर ये मतलब कि धारा को लीकेज है, मतलब धारा लीकेज है, मतलब करंट लीकेज है। अब करंट लीकेज जो होता है क्यों होता है, क्यों जब क्या होता है फेज की तार जो होती है थोड़ी सी कहीं से कट के या किस तरह से बॉडी में टच हो जाती है उपकरण के, तो बॉडी में करंट आने लगते हैं और वही लीकेज होता है, मतलब कि करंट लीकेज। इसे छूने पर, बॉडी को छूने पर हमें झटका लग सकता है, जैसे कि यहाँ पर झटका लग रहा है। तो दोस्तों हमें इससे बचने के लिए हमारे उपकरण के बॉडी में क्या करना चाहिए, हमें जो हमारा अर्थ होता है अर्थ की पॉइंट को देना चाहिए। अर्थ की जो पोटेंशियल होती है वो जीरो होती है, जिसकी वजह से हमारे बॉड मतलब कि अर्थ के दे देने से हमारे जो भी बॉडी होते हैं, मतलब जो भी उपकरण होते हैं उसकी बॉडी में अर्थ दे देने से उसकी बॉडी के पोटेंशियल क्या होती है, जीरो होती है। जो भी लीकेज आएगा वो जीरो हो जाएगा, जो जिसके कारण हमें कोई भी झटका करंट की नहीं लगेगी। अब चलिए दोस्तों एक और पॉइंट देख लेते हैं जिसको समझना बहुत ज़रूरी है, जो कि रेजिस्टेंस रिलेटेड है, प्रतिरोध से। किसी चालक का प्रतिरोध किन कारणों पर निर्भर करता है, यह पॉइंट भी इसमें समझ लेना होगा, तभी जाकर हमें वो तीनों पॉइंट समझ में आएगा, तीनों कारक समझ में आएगा। एक चालक का प्रतिरोध निम्न कारकों पर निर्भर करता है और वो कौन-कौन से है, पहली उसकी लंबाई पर। चालक की लंबाई जो होती है ना, मतलब उसको बढ़ा देने से क्या होता है, उसमें प्रतिरोध बढ़ने लगता है। मतलब हम तार की लंबाई बढ़ा दें तो हमारी प्रतिरोध बढ़ जाएगी, रुकावट बढ़ जाएगी करंट की। दूसरा अनु, उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल, मतलब चालक की मोटाई, अगर मोटाई बढ़ा दें तो चालक का रेजिस्टेंस घट जाता है, मतलब प्रतिरोध घट जाता है। तो एक चीज़ तो यहाँ पर समझ में आ रहा है कि अगर हम मोटाई बढ़ा देंगे चालक की तो उसमें प्रतिरोध की क्षमता होगी, मतलब रेजिस्टेंस होगा, वो घट जाएगा। तीसरा, चालक की पदार्थ पर की प्रकृति पर, चालक की पदार्थ की प्रकृति पर मतलब कि जैसे कि जो हमारा लोहा है, जो हमारा चांदी है, जो हमारे बहुत सारे धातु होते हैं जो कि करंट, जिससे करंट बहते हैं, तो वो चालक कहलाते हैं। और चालक जो होते हैं अच्छे प्रकृति के है या नहीं, वो उसके प्रकृति पर निर्भर करता है। जैसे अच्छे चालक जो होते हैं हमारे सिल्वर के होते हैं, चांदी के, मतलब कि गुड कंडक्टर कहलाते हैं। हमारा कौन सा कॉपर, कॉपर हो गया, एल्युमिनियम हो गया, बट सिल्वर जो होता है सबसे ज़्यादा अच्छा चालक होता है। लेकिन ये चांदी जो होता है महँगा होता है, इसलिए हम इसका प्रयोग घरों के वायरिंग में नहीं कर पाते। बट जो हमारा ये चालक पदार्थ है बहुत अच्छा होता है। हम हमें तो इतना पता चल गया दोस्तों कि हमारा जो चालक तार की मोटाई बढ़ा देने से उसकी प्रतिरोध घट जाती है। अब तो चलिए जान लेते हैं earthing Pin के बारे में। earthing Pin लंबा क्यों होता है, पहला पॉइंट हम समझने जा रहे हैं दोस्तों, earthing Pin लंबा क्यों होता है। earthing Pin लंबा इसलिए होता है ताकि हमारे उपकरण को फेस मिलने से पहले ही अर्थ मिल जाए, जिससे हमारे उपकरण में कोई फॉल्ट होने पर उपकरण को छूने से हमें इलेक्ट्रिक शॉक ना लगे। जैसे हमने पहले भी पंखे का एग्जाम्पल लिया था और यहाँ पर भी हम उसका एग्जाम्पल ले रहे हैं। अगर इस पंखे में अर्थ मतलब कि करंट लीकेज हो तो हमें अगर उसमें अर्थिंग दे दिया होगा तो उससे हमें झटका नहीं लगेगा। इसीलिए हमें यहाँ पर पिन को लंबा रखा जाता है ताकि पहले ही क्या हो जाए, हमें अर्थ उपकरण को मिल जाए, हमारे उपकरण जो भी है उसे हमें अर्थ मिल जाए और कोई बंदा उसे छूता भी है तो उसे झटका न लगे, उसे कोई भी हानि न पहुँचे। तो दोस्तों without earthing don't operate any electric device, इस पॉइंट को आप याद रखें। बिना earthing का, जिसमें earthing पॉइंट दिया हो उसका प्रयोग बिना earthing का ना करें। दूसरा है earthing जो पिन होती है वो मोटा क्यों होता है, इस पॉइंट को भी समझ लेते हैं दोस्तों। ये earthing Pin होती है वो मोटी होती है। earthing Pin मोटा इसलिए होता है ताकि कोई फेज और न्यूट्रल में earthing Pin ना डाल सके। दोस्तों इसको डिफरेंस बनाया जाता है ताकि हमारे घरों में बच्चे होते हैं, बच्चे खेलते खेलते पिन लगाते हैं। अगर बच्चे उल्टे पिन लगा देंगे, न्यूट्रल मतलब जो earthing Pin है उसको डायरेक्ट फेज में लगा देंगे तो क्या होगा, उपकरण को फेज मिलेगा, बॉडी में फेज मिलेगा, जिससे हमें चोट लग सकता है, हमारे बच्चों को चोट लग सकता है। तो इससे बचने के लिए भी earthing Pin को मोटा रखा जाता है। और अगली पॉइंट जो कि बहुत ही विशेष रखती है, earthing Pin से रिलेटेड है, मोटाई से रिलेटेड है। दोस्तों earthing Pin को मोटा और लंबा क्यों रखा जाता है, इसकी सारी जानकारी इससे मिलने वाली है। दोस्तों earthing Pin को लंबा और मोटा इसलिए रखा जाता है क्योंकि earthing Pin की जो मोटाई होती है उसके, उसके कारण प्रतिरोध कम हो जाता है। और हम जानते हैं कि ये गुड कंडक्टर होना चाहिए क्योंकि हमें अर्थ देना है इसमें। तो मेन रीजन जो है earthing Pin का लंबा और मोटा होना प्रतिरोध को कम करना, करने के लिए है। मतलब कि हमें बताना हो कि earthing Pin को मोटा क्यों रखा जाता है और लंबा क्यों रखा जाता है। तो दोस्तों एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि earthing Pin को मोटा और लंबा इसलिए रखा जाता है ताकि प्रतिरोध कम हो जाए। मोटा इसलिए रखा जाता है कि प्रतिरोध कम हो जाए, क्योंकि मोटाई बढ़ाने से क्या होता है, प्रतिरोध घट जाता है और एक कंडक्टर जो होगा थोड़ा गुड होगा तो बहुत ज़्यादा गुड कंडक्टर बन जाएगा। और यहाँ पर ही पॉइंट्स आपको समझ में आ रहे होंगे कि हमने इसे मोटा क्यों रखा है। अब बाकी जो भी हमें तीन, तीनों के तीनों जो हमने यहाँ पर पढ़ा उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं दोस्तों, एक बार फिर देख लेते हैं। earthing Pin लंबा इसलिए होता है ताकि हमारे उपकरण को फेस मिलने से पहले ही अर्थ मिल जाए, जिससे हमारे उपकरण में कोई फॉल्ट होने पर उपकरण को छूने से हमें इलेक्ट्रिक शॉक ना लगे। दूसरा हमारा पॉइंट था अर्थ पिन मोटा इसलिए होता है ताकि कोई फेज और न्यूट्रल में earthing Pin ना डाल सके। और तीसरा पॉइंट हमने देखा कि earthing Pin का लंबा और मोटा होने का मुख्य कारण प्रतिरोध को कम करने का है, मतलब कि कम करने का है। तो इस तरह से हमने earthing Pin क्यों हमें मोटा और लंबा रखना चाहिए, इसके तीनों कारण को हमने डिस्कस कर लिया और सारे पॉइंट्स हमको हमने समझा रखा है, आपको समझ भी आ गया होगा कि earthing Pin को मोटा और लंबा क्यों रखना चाहिए। और कंपनीज वाले इतने बुर्बक, मतलब कि इतने आ, बैड मैन नहीं है या इतने उनके पास दिमाग कमज़ोर नहीं है कि वो ऐसे ही पिन दे दें। इसके पीछे बहुत ही राज था जिसको हमने बताया दोस्तों। हो सकता है कि आपको कोई डाउट है तो जो डाउट आपके मन में हो उसे आप कमेंट्स में लिखें ताकि आपके डाउट को भी हम क्लियर करने की कोशिश करें। दोस्तों ATS जो है ABHAY TECHNICAL SUPPORT, ये आपके ही चलते चल रहा है, तो आप इसे सपोर्ट ज़रूर करें ताकि आगे और भी वीडियो आपको मिलते रहें। टेक्निकल से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Keep watching, keep learning and stay long with us. I am very happy to see you in this video. All the best, thank you very much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक take care, bye, see you. जय हिंद, जय भारत।